इसी बीच एक और बड़ी खबर आपको बता दें, maharashtra से जुड़ी सबसे बड़ी खबर यह आ रही है कि Mumbai में bjp की अहम बैठक जारी है। Devendra Fadnavis के घर पर बैठक जारी है। प्रदेश अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले भी मौजूद हैं इस बैठक में। राष्ट्रीय संगठन मंत्री शिवप्रकाश भी इस बैठक में शामिल है। हमारे सहयोगी विनोद जगदाले लगातार हमारे साथ लाइव जुड़े। विनोद, जब कल नतीजे आए थे तो देखिए सबके जहन में यही सवाल था कि आखिर कौन होगा सीएम, और बैठक हो रही है, क्या आपको लगता है इतना आसान है? क्योंकि bjp सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है, लेकिन आपको नहीं लगता कि दावेदार और होंगे?
देखिए, वैसे तो दावेदार maharashtra के मुख्यमंत्री मौजूदा जो eknath shinde है वो भी दावेदार है।
हम्म,
अजित पवार के चाहने वाले भी उनके घर पर जो विधायक बैठे हैं उनकी बैठक चल रही है, वो भी दावा कर रहे हैं कि अजित पवार मुख्यमंत्री हो। लेकिन वो पार्टी जो 130 से भी ज्यादा ऊपर सीटें लेकर आई है maharashtra में, और एक तरीके से वो अगर, अगर करने बैठे तो वो अपने बलबूते पे भी सरकार वहां पर बना सकती है, लेकिन दोस्त पार्टियों को वो साथ में लेकर चलना चाहती है।
बिल्कुल।
और जाहिर सी बात है, इतनी बड़ी जीत जो मिली है भारतीय जनता पार्टी को, करीब करीब 138 उनके विधायक वहां पर जीते हैं, एक बम्पर जीत है। इससे पहले कभी भी 2014 में भारतीय जनता पार्टी मोदी लहर के बाद खुद के दम पे लड़ी थी, तभी भी इतनी सीटें नहीं आई थी जितनी सीटें इस बार आई है। तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, तमाम पदाधिकारी और नेता भी चाहते हैं कि उनका मुख्यमंत्री maharashtra से हो और Devendra Fadnavis के नाम को लेकर वो नाम उनका आगे बढ़ा रहे हैं। और मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर कुछ ज्यादा पेच फंसा हुआ है और ज्यादा कुछ वहां पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखिए, प्रदेश अध्यक्ष पहुंचे हैं, राष्ट्रीय सह संगठन मंत्री शिवप्रकाश भी वहां पर पहुंचे हैं। करीब 20 विधायक maharashtra से Devendra Fadnavis को मिलने के लिए वहां पर पहुंचे हैं, क्योंकि उनकी कप्तानी में भारतीय जनता पार्टी की जीत हुई है। तो जाहिर सी बात है अब ज्यादा कुछ बचा नहीं है। देखिए, अगले 1 से 2 दिनों में यह सब चित्र स्पष्ट हो जाएगा कि maharashtra का मुख्यमंत्री कौन बनेगा। आज देखिए, आज सभी अपना दल का नेता सबको चुन लिया जाएगा। eknath shinde की शाम को 6 बजे बैठक है, वो बैठक करीब 8 से 9 बजे तक चलेगी। वहां पर नेता उन्हें चुना जाएगा। इसके अलावा व्हिप, चीफ व्हिप, इनकी भी वहां पर, अ, नियुक्ति की जाएगी। वैसे ही अजित पवार के बंगले पर अभी जो बैठक चल रही, उस बैठक में भी वहां पर अजित पवार को नेता, अ, संसदीय दल का नेता के तौर पर चुना जाएगा। व्हिप, चीफ व्हिप भी वहां पर चुने जाएंगे। और इसके बाद भारतीय जनता पार्टी की बैठक होगी, फिर तीनों दल एक साथ बैठेंगे और इसके बाद maharashtra के मुख्यमंत्री पद पर फैसला लिया जाएगा। देखिए, eknath shinde के चाहने वाले कहते हैं कि उनके विधायक हो, नेता हो, पदाधिकारी हो, कि ये जीत जो मिली है ना, वो eknath shinde के कप्तानी में मिली है। और लाडली बहन योजना, ये मुख्यमंत्री लाडली बहन योजना के नाम से थी और उसी को लेकर वो maharashtra में गए और maharashtra में बम्पर जीत हासिल हुई है।
जी, जी। हम्म।
Devendra Fadnavis ने भी चुनाव से पहले कहा था कि eknath shinde हमारे मुख्यमंत्री हैं और उनकी अगुवाई में हम चुनाव लड़ने जा रहे हैं, तो जिनकी अगुवाई में चुनाव लड़ा है तो उनको ही मुख्यमंत्री बनाया जाए।
हम्म।
ये सुर अभी eknath shinde की shiv sena में वहां पर देखने को मिल रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल, जैसा कि विनोद आप कह रहे हैं कि देखिए एक दो दिन में पिक्चर क्लियर हो जाएगा। आज बैठकों का दौर जारी है। हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका शुक्रिया। रुक जाते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होंगे।